अरे भैया जरा जल्दी जल्दी हाथ चलाइए, मेरी भाभियां बस आती ही होंगी, कहीं उनके स्वागत में कोई कमी ना रह जाए। आधे घंटे में भैया भाभी आ जाएंगे, मैं जब तक जल्दी से तैयार हो जाती हूँ।
काजल तैयार होने के लिए कमरे में जाने लगती है कि तभी काजल की मां शालिनी उसे रोकते हुए कहती है।
कोई जरूरत नहीं है तैयार होने की, जाकर अपने कमरे में बैठ, समझी? लेकिन क्यों माँ, आज मेरे चारों भैया की शादी है, चारों भाई भाभियों को लेकर आते ही होंगे और हमारे खानदान में तो नंद ही भाभियों का गृह प्रवेश करती है, तो मैं क्यों नहीं कर सकती? इस सवाल का जवाब तुझे खुद को आईने में देखकर मिल जाएगा। तेरी शक्ल है अपनी चार चार गोरी भाभियों का स्वागत करने की। मेरा बस चलता तो मैं उनके घर में आने से पहले ही तुझे शादी करके यहाँ से दफा कर देती, लेकिन कोई भी रिश्ता तेरे इस काले रंग की वजह से पक्का नहीं हुआ। एक सौतेली माँ भी अपनी बेटी को इतने ताने नहीं देती होगी जितने आप मुझे मेरे काले रंग को लेकर देती हैं। तू तो ताने की बात कर रही है, अगर मुझे पता होता कि मेरे पेट में तुझ जैसी काली औलाद पल रही है तो मैं तुझे पैदा होने से पहले ही मार देती। शुभ दिन है मेरा, मुंह मत खुलवा और मेरी नजरों के सामने से दफा हो जा।
शालिनी की बात सुन बेचारी काजल रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है। अपने काले रंग को देखते हुए काजल मन ही मन खुद को कोसने लगती है कि तभी थोड़ी देर में काजल के चारों भाई बारात के साथ अपनी अपनी पत्नियों को लेकर आते हैं, जिन्हें काजल अपने कमरे की खिड़की से देख लेती है, जिसे देख काजल काफी उदास होती है। वहीं शालिनी अपनी चारों गोरी बहू का गृह प्रवेश करती है और ऐसे ही शादी का दिन गुजर जाता है।
हम जानते थे कि दोनों बहनों की नौकरानी होने और काले रंग की वजह से आप हमारी शादी इनसे कभी नहीं करवाएंगी, इसलिए हमने इनसे शादी कर ली।
अगले दिन चारों बहुएं अपनी पहली रसोई का खाना बनाकर सबके साथ नाश्ता कर रही होती हैं कि तभी
अगर आपको ये शादी मंजूर नहीं।
ये क्या, नाश्ते के लिए काजल तो आ ही नहीं। आप सब नाश्ता करिए, मैं काजल को लेकर आती हूँ। कोई जरूरत नहीं है उस मनहूस को यहाँ लाने की। जब भी उसकी शक्ल देखकर हम कुछ खाते हैं हमारे पेट में दर्द शुरू हो जाता है।
चारों बहुओं को अपनी नंद के लिए अपनी सास का बर्ताव बिल्कुल भी समझ में नहीं आता, जिसके चलते इस बारे में वो अपने पतियों से बात करती हैं। काजल का रंग हमारी तरह गोरा नहीं है ना, इसलिए माँ बचपन से ही काजल से नफरत करती है। विवेक की बात सुनकर उन चारों को यकीन नहीं होता कि आज के जमाने में भी रंगों को लेकर लोगों की ऐसी सोच है। वहीं दूसरी तरफ
काली कलूटी मनहूस काजल मेरी गोरी बहुओं के रंग को नजर ना लगा दे। जल्द से जल्द अब इसका मुझे रिश्ता देखना होगा और यहाँ से उसे दफा करना होगा।
काजल के काले रंग की वजह से पहले भी कई अमीर रिश्तों ने काजल से रिश्ता करने के लिए मना कर दिया था, जिसके चलते शालिनी काजल के लिए गरीब रिश्ते देखना शुरू करती है।
लड़की रंग में थोड़ी काली है, लेकिन कोई बात नहीं, हमें ये रिश्ता मंजूर है।
रिश्ते देखने आई मोहिनी और उसके बेटे अतुल की हालत देखने में कुछ ज्यादा खास अच्छी नहीं थी, जिसे देख काजल की भाभी कनिका।
आप लोगों का घर कहाँ है?
जी वो लखनपुर है ना, वहीं पर हम लोग किराए पर रहते हैं।
क्या किराए पर, वो भी लखनपुर जैसी जगह पर? माँ जी वो तो चोरों गुंडों वाला इलाका है।
अच्छा, आप काम क्या करते हैं?
हाँ जी, मेरी खुद की एक पान की दुकान है। महीने भर में दस पंद्रह हजार रुपए कमा लेता हूँ। अतुल की बात सुन चारों भाभियों को अब बहुत ज्यादा गुस्सा आता है।
अगर आप लोगों ने चाय नाश्ता कर लिया हो तो आप जा सकते हैं। शालिनी जी, ये आपकी बहू हमसे किस तरह से बात कर रही है? आप लोग यहाँ से चुपचाप से जा रहे हैं या मैं वॉचमैन को बुलाऊं?
चारों बहू की बात सुन मोहिनी अपने बेटे को लेकर वहां से चली जाती है, जिसे देख शालिनी।
बहू, ये क्या बदतमीजी थी? रिश्ता देखने आए लोगों से कोई इस तरह बर्ताव करता है क्या? इतनी मुश्किल से तो इस काली कलूटी के लिए एक रिश्ता मिला था। माँ जी, काजल आपकी सगी ही बेटी है ना? इतने बड़े और अमीर खानदान से होकर आप भला काजल की शादी इन लोगों से कैसे कर सकती हैं? जानती भी हैं इस शादी के बाद काजल को कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अरे मेरी बला से कल नहीं तो आज मरे, लेकिन इससे मुझे बस अपना पीछा छुड़वाना है।
शालिनी काजल की जल्द से जल्द शादी करवाना चाहती थी, तो वो इसी तरह से रिश्ते के लिए देखने लगती है, जिसे देख काजल की चारों भाभियां।
अगर ऐसा ही रहा तो माँ जी तो हमारी इकलौती नंद की जिंदगी खराब कर देंगी। नहीं, हम ऐसा नहीं होने दे सकते।
चारों भाभी मिलकर अपनी नंद के लिए खुद एक से एक रिश्ते देखती हैं और उन्हीं रिश्तों में से एक वंश नाम का लड़का उन चारों को काफी पसंद आता है।
देखो वंश तो हम तुम्हें पहले ही बता देते हैं, हमारी नंद काजल रंग रूप से काली है। कहीं ऐसा ना हो कि शादी के बाद तुम उसे धोखा दो या फिर उस पर किसी भी तरह का अत्याचार करो।
भाभी, आप कैसी बातें कर रही हैं? मैं भी रंग में सांवला हूं, मैं भला काजल जी के साथ ऐसा क्यों करूंगा? आप मेरी तरफ से बेफिक्र रहिएगा, मैं हमेशा काजल जी को खुश रखूंगा। वंश की बात सुन चारों भाभियां काफी खुश होती हैं और खुद ही इस रिश्ते के बारे में घर में न बताकर पंडित जी को पैसे देकर पंडित जी से यह रिश्ता अपनी सास के पास ले जाने को कहती हैं।
अरे लाखों में एक है ये लड़का, और काफी अच्छे घराने से भी है। इसे काजल बिटिया के रंग से भी कोई दिक्कत नहीं है।
अगर ऐसा है तो ठीक है, जल्द से जल्द रिश्ते की बात को आगे बढ़ाएं, मुझे तो बस इससे पीछा छुड़वाना है।
शालिनी काजल और वंश का रिश्ता तय कर देती है। अपनी भाभियों को अपने लिए इतना करता देख काजल काफी ज्यादा खुश थी, जिसके बाद अब कुछ दिनों में घर में शादी की रस्में शुरू हो जाती हैं। काजल की चारों भाभियां उसे शादी की शॉपिंग करने के लिए बड़े से मॉल में ले जाती हैं, जहां वो उसे लहंगे, ज्वेलरी, सैंडल और भी कई तरह के सामान दिलवाती हैं।
आ गई इस मनहूस को शॉपिंग करवाकर, कितनी भी शॉपिंग करवा लो, कितने भी अच्छे कपड़े दिलवा लो इसे, लेकिन ये लगेगी मनहूस की मनहूस ही। माँ जी बस भी करिए, काजल सिर्फ कुछ दिनों की मेहमान है, कम से कम अब तो इससे माँ जैसा बर्ताव करिए। अगर ये मर भी रही होगी ना तो भी इसके लिए मेरे दिल में कभी ममता नहीं जागेगी।
अपनी सगी माँ के मुंह से ऐसी कड़वी बातें सुन काजल को बहुत दुख होता है, लेकिन काजल की चारों भाभियां उसे संभाल लेती हैं। ऐसे ही कुछ समय और गुजरता है और आज काजल की संगीत की रस्म होती है।
अरे भैया, क्या धीरे धीरे म्यूजिक चला रहे हैं, थोड़ा तेज वॉल्यूम में चलाइए और पार्टी वाइब म्यूजिक लगाइए। आज तो हम अपनी नंद की संगीत में धूम मचा देंगे।
चारों भाभियां अपने साथ साथ अपनी नंद को भी नचवाती हैं। इतनी खुशी के बावजूद भी काजल इन रस्मों में कहीं ना कहीं अपनी माँ को बहुत याद कर रही थी।
क्या हुआ काजल, आज तुम्हारी मेहंदी और तुम्हारी आंखों में आंसू?
भाभी, आप चारों ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, इतना तो कोई अपनी सगी बहन के लिए भी नहीं करता, लेकिन भाभी अगर माँ होती तो कितना अच्छा होता। कल मेरी शादी है, लेकिन माँ मेरी शादी की किसी भी रस्म में दो मिनट के लिए भी नहीं आई। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि मैं अनाथ हूँ।
अपनी नंद की बातों को सुन चारों भाभियां मिलकर अपनी सास से रस्म में आने के लिए काफी विनती करती हैं, लेकिन शालिनी नहीं आती। ऐसे ही ये दिन भी गुजरता है और आज काजल की शादी का दिन होता है। काजल की चारों भाभियां मिलकर उसे अपने हाथों से तैयार करती हैं और अपने हाथों से कढ़ाई बुनाई की गई चुनरी को उसे उड़ाती हैं।
इतनी सुंदर लग रही है हमारी नंद, कहीं हमारी ही नजर ना लग जाए। हमें तो तुम्हारे साथ ठीक से वक्त बिताने का मौका ही नहीं मिला। काश हम एक दूसरे के साथ थोड़ा और वक्त बिता पाते।
चारों भाभी इमोशनल होकर अपनी नंद के गले लग जाती हैं। शालिनी रस्म के साथ साथ इस शादी में भी नहीं आना चाहती थी, लेकिन मेहमानों की वजह से शालिनी को शादी में आने के लिए अपना मन बनाना पड़ता है। एक तरफ शादी में रस्में शुरू हो गई थी, वहीं शालिनी ब्यूटी पार्लर से तैयार होकर गाड़ी में घर आ रही होती है कि तभी शालिनी की कार का एक दूसरी कार के साथ एक्सीडेंट हो जाता है। आसपास मौजूद लोग जल्दी से शालिनी को अस्पताल में भर्ती करवाते हैं। वहीं शालिनी की फोन से हॉस्पिटल वाले शालिनी के घर वालों को कॉल करके सारी बात बताते हैं। मां के एक्सीडेंट की खबर सुनकर काजल बीच शादी से उठ जाती है।
अरे बिटिया, ऐसे फेरों के बीच में छोड़कर जाना अशुभ होता है, अपने फेरे तो पूरे कर लो।
इन शादी के फेरों से ज्यादा इम्पोर्टेंट मेरे लिए मेरी माँ है।
फेरों के बीच में छोड़कर काजल जल्दी से अस्पताल पहुंचती है। उनका ब्लड ए बी नेगेटिव है और इस वक्त हमारे हॉस्पिटल में यह ब्लड मौजूद नहीं है। हमें जल्द से जल्द उन्हें खून चढ़ाना होगा, वरना उनकी जान को खतरा हो सकता है।
मैं उनकी बेटी हूँ, आप मेरा खून मेरी माँ को चढ़ाइए, लेकिन मेरी माँ को बचा लीजिए।
काजल का ब्लड टेस्ट करने के बाद डॉक्टर काजल की बॉडी का खून शालिनी को चढ़ाते हैं और कुछ घंटे के ऑपरेशन के बाद शालिनी को होश आ जाता है। शालिनी को होश आते ही चारों बहुएं मिलकर शालिनी को सारी बात बताती हैं।
काजल के साथ आपने क्या नहीं किया, उसके बाद तो उसे आपकी शक्ल नहीं देखनी चाहिए थी, लेकिन उसने अपनी फेरों को बीच में छोड़ दिया और दौड़ती हुई आपके पास आई। और आज जो अब आपकी आंखें खुली हैं ना, वो भी सिर्फ काजल की वजह से। काजल ने अपना खून दिया है आपको कि आपकी जान बच सके। जिस बेटी के काले रंग से आप आज तक नफरत करती रही, उसी काली बेटी की बदौलत आज आप जिंदा हो।
सारी हकीकत को जानकर आज पहली बार शालिनी के दिल में अपनी बेटी के लिए ममता जागती है।
काजल बेटा, मैं माफी के तो लायक नहीं हूँ, लेकिन मुझे माफ कर दे मेरी बच्ची। एक सगी माँ होकर भी मैंने तेरे साथ जो किया उसके लिए तो मुझे भगवान भी कभी माफ नहीं करेगा शायद। इसीलिए ही भगवान ने आज मुझे ये सजा दी ताकि मेरी आंखें खुल सकें। आप ऐसा क्यों कह रही हैं? आपने कुछ भी नहीं किया मेरे साथ में, बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे तो बस आपका प्यार चाहिए माँ।
शालिनी रोते हुए अपनी बेटी को गले से लगा लेती है, जिसे देख शालिनी की चारों बहुओं की आंखों में आंसू आ जाते हैं। और अब शालिनी के ठीक होते ही धूमधाम से सारी रस्मों के साथ अपनी बेटी की शादी करती है और आखिरकार काजल को अपनी मां का प्यार मिल ही जाता है। वेल दोस्तों, क्या आपकी भी कोई भाभी है? अगर है तो उनकी कौन सी आदत आपको पसंद है? वो आदत आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।